तो आईए स्टार्ट करते हैं सिंदू नजी तंत्रे ठीक है तो लेक्चर आठ आठ आपकर लेकर आए हैं और लेक्चर आठ का पार्ट वन हलका सामने आपको स्टार्ट कर दिया था और इसे पार्ट वन मान लेजी या पार्ट टू ठीक है तो रियल में यहीं से लेक्चर स्दू नदीद तंतर, इससे पहले जो हमने लस्ट लेक्षर में जो आपका खताम होना था यह लेसन साथ उसका बात करें कि ऑपर के भाग को बनाए यह जे-लिट के वारा जि Joseph Tousमा जीए वारा, जो अब क्या है जो आब क्या है? जो अब आपका लद्दाफ शेतर कहलाता है ठीक है ये उपर का पॉर्षन ये लद्दाफ शेतर है और निचे क्या है ये अपका ये पूरा पॉर्षन ये लद्दाफ शेतर है और ये चेंड के वरा शेतर है ठीक है तो इसके में बात करेंगे कि यहाँ पर जो नदी मूल रूट से प्रवाइत हो रही है तो कौन सी सिंधु नदी यानि कि उत्तर की तरफ जो मुकसमीर की तरफ जो नदी है मुखिन नदी सिंधु नदी है और उसके साहक जो नदिया है वो क्या है उसके साहक नदिया कौन-कौन सी है तो इसको विस्तार प्रोग बात करेंगे तो आई ये स्टार्ट करते हैं सिंधु नदी तंद्रे लेकिन इससे पहरे इसकी प्रिष्ट भूमी तयार करते हैं कि सिंधु जो नदी है सिंधु नदी कहां से स्टार्ट हो रही है और कहां पर ये लास्ट इसका ए तो मैं आपको बतादूं इधर पढ़ता है चेमा यूंग डू ग्लेश्यर यहाँ पर क्योंकि नदियों को जो पानी मिलता है उसके लिए रोमेटेल का काम जो करते हैं वह कौन करता है ग्लेश्यर तो यह क्या है चेमा यूंग डूंग ये माल लिए तीन लड़किया है चेमा है यूंग है और डूंग है ठीक है चेमा यूंग और डूंग ठीक है तीन दोस्त है और वो क्या है एक साथ बोलेंगे तो चेमा यूंग डूंग तो ग्रेशन के नाम क्या है CMIUNUNG यहाँ से ऊपर क्या मान सुरोर जील है तो वहीं से एक नदी की धारा भहरी है और वह धारा क्या है वह धारा हमारा जो यह बाल्टिक छेतर है यह आपका कहाँ प्रता है कार्वी छेतर में और सबसे उंचा स्थान भी है यह यह आपको पढ़ पड़ता है ये बटालिक शेत्र पड़ता है बटालिक ठीक है तो ये बटालिक शेत्र है और सबसे उच्छा युदिस्थान के रुप में जाना जाता है यहीं पर हमारा कारगिल का युद्वाता कारगिली ठीक है सबसे उच्छा युदिस्थान है तो यहां से ये प्रवाहि गिल्गित छेत्र में कहाँ पर ये अपका गिल्गित बाल्टिस्तान ये गिल्गित बाल्टिस्तान का छेत्र है तो यहाँ से यहाँ से ये नदी पहुचती है पाकिस्तान छेत्र में ठीक है पाकिस्तान के खैबर पक्तुन प्रांथ सिंद प्रांथ और ये आपका फंजा प्रांथ है और ये सिंद प्रांथ से होते हुए ये कहाँ विलीन हो जाती है यहाँ पर ये अरब सागर में ये जो आपका टेकिए यह क्या है अरब सागर ये आपका नीचे अरब सागर है है तो यह अरब सागर में विलीन बदती है यहाँ पर इस नदी के कि से जो कुष्चिं मनते है तो इस नदी के पुष्चता हिए कि इसमें दाई और से कौन-कौन सी साहँ नदिया है आकर मिलती है और इसे बाई और से कौन-कौन से साहिक नदिया आकर मिलती है एक तो यह कुश्चा मिलता है दूसरा इसकी जो साहिक नदिया है तो जब दो नदियों के बीच का इस्थान जैसे कि हम बात करेंगे यह नदी है कुन सी यह नदी जेलम नदी ठीक है इसकी साहक नदी है कुन सी जेलम नदी तो यहाँ पर जेलम यहाँ पर यह मैं नदी कुन सी है सिंधु नदी यह सिंधु नदी है ठीक है यह सिंधु नदी है और यह क्या है यह जेलम तो यह कोशन में बनता है कि यहाँ पर यह बीच का पोर्षन है तो बीच का पोर्षन दो नदियों के बीच की इस्थान को क्या करते हैं दोआब बोलते हैं ठीक है क्या है दोआब बीच की इस्थान क्या बोलेंगे दोआब दोआब दवाब का मतलब होता है उपजाव हुमी नद्यों के बीच में जो उपजाव हुमी है वो क्या कहलेगी दवाब तो शिंदु और जेलम के विच के मध्य का दौआब है, जो उबजाविश्थान है, उसे क्या बोलते हैं, तो यह बुर रहता है, सिंदु सागरदौाब, कौन सा, सिंदु सागरदौाब, तो इस प्रकार का question भी क्या है, बना हुआ है, और इस में हम आपको मैदानी chapter में चर् अच्छे दाया और बाया नदियों का दाया और बाय कहा है तो यह बड़ा EASY है यदि सपोज किरो यह नदी कैं है यह चेमाई उन उंगलेश्यर से निकली है ठीक है और इधर क्या होते हुए ये पूरा अरब सागर में आकर ये विलीन हुई है तो इधर की तरब को मुझ करके खड़े हो जाएए तो आपका ये राइट हाइड हैंड आ रहा है तो ये क्या होगा ये दाइं ओर होगा और ये क्या आकर नदिया मिलती है तिसरा बाइं और से कौन सी आकर नदिय मिलती है तो ये वाला पॉइंट रहा फिर पॉइंट आएगा इसका आपका कि इसमें जो इसकी नदिया है तो इस सारी नदिया जो इधर बाइं और से आकर नदिया मिल रही है तो वो क्या है वो सारी की सारी प तरफ जा रही हैं तो यहां पर क्योंकि हिंदुस्तान में बह रही हैं मुलपार्ट हिंदुस्तान में बह रहा हैं तो पाकिस्तान में पानी का इदिन को रोग दिया रहे तो पाकिस्तान में पानी का अभाव हो जाएगा और सुप्रीम कोट यह कहता है कि नदियों का जो जल ह जो नदियों का जल है वो किसी की जाजाद नहीं है जिदे ढ़ाल होगा उधर का भी जान रखा जाएगा तो इसलिए 80% सिंदु और सहक नदियों का 80% पानी किसको दिया जाता है वो दिया जाता है आपका पंजाब को सुरी पाकिस्तान को ठीक है इसके लिए क्या है सिंदु जल समझोता भी किया गया है तो आज जो हम देखेंगे इनी बातों को देखेंगे तो सबसे पहले इसकी पुरुष्ट भूमी जमाते हैं ये अपने सिद्र बना लिया होगा इसको नोट कर लीजिए और फिर आगे बात करते हैं ठीक है जल्दी से नोट कीजिए ठीक है तो सबसे पहले इसकी पुरुष्ट भूमी जमाते हैं देखें नदियों के किनारे यदि हम सिंदु नदी के बात करेंगे तो भारती संस्कृति जो स्टार्टिंग माने जाती है वो आपकी सिंदु नदी के किनारे से ही स्टार्ट माने जाती है भारत का जो जो भी पूरा स कंदेखिया इसी के आसपास सबसे पहले उसने पनपनाई स्टाइट किया इसलिए भारति को यह सिंदू सिंस्कृति के । ना म से हैंल। हमारे दिश का नाम जो हिंदूस्तान की अन्दी के आज पास रहने की करण वह पढ़ा है तो ऑगे इस बात को लिखते हैं जो जो सिंदू नदी है पहला पॉइंट इसमें लिखेंगे तो इंट्रोडक्शन लेंगे इंट्रो इंट्रोडक्शन ठीक है तो इंट्रोडक्शन में क्या लिखेंगे आप तो लिखेंगे इसमें सिंदू नदी को शिन्दू नदी को भारते उपमादीप भारते उपमादीप उपमादीप शिन्दू नदी को भारते उपमादीप की संस्कृती संस्कृती वेश्च सभ्यता का मुख्य ध्योतक माना जाता है ध्योतक माना जाता है ठीक है ध्योतक माना जाता है इसी के नाम पर हमारे देश का नाम नाम हिंदुस्तान हिंदुस्तान पड़ा क्या बैग्ग्राउंड है इसका अश्रत में जो फोरर कंटि से लोग आए तो सबसे पहले हमारे एश्या में से लोग आए तो ये कों थे ईरानी तो ये क्या बोलते थे ये बोलते थे से इनको है नहीं बोला जाता था इनको क्या है से इनको बोलन जाता था से कोई क्या बोलते थे ये है बोलते थे सिंदु नदी को इनको हिंदु नदी कहा इसके किनारे के छेतर को इनको क्या है हिंदुस्तान कहा तो इसी के नाम प्रका है हिंदुस्तान नाम पड़ा है अब क्योंकि यह जो नदी है यह नदी आपका तिबति छेतर में भारति छेतर में और पाकिस्तान छेतर में तो तीन तिन देशों से और कर जा रही है इस नदी को पॉइंट बनाएंगे इस नदी को ट्रांस इस नदी को ट्रांस बाउंडरी नदी भी कहा जाता है ठीक है ट्रांस बाउंडरी नदी भी कहा गया है यह है तिब्वती छेत्र से निकल कर भारत भारत में कहां लद्दाक ठीक है लद्दाक वे जेंड के हैं और दोनों क्या हैं यूटी हैं भारत से होते हुए से होते हुए ठीक है भारते छेत्र से होते हुए पाकिस्तान पाकिस्तान के कौन से खैवर पक्तून प्रांथ पंजाप रांथ और अंत में शिंद प्रांथ से अरब सागर में अरब सागर में विलीन हो जाती है तो यह रहा इसका है इंट्रोडक्शन यजए हम बात करेंगे पाकिस्तान चोड़ी यह हम बात करेंगे पाकिस्तानी पाकिस्तानी शेत्र की तो ये पाकिस्तान का नक्षा है ठीक है तो पाकिस्तान के नक्षे में यहां पर इस तरीके से ये शेत्र जो ये एक प्रांथ ये रहा दूसरा आपका ये हैं ठीक है और आपका ये इस प्रकार सी ठीक है यह आपका पाकिस्तान का नक्सा है और इसमें यह वार राज़ प्रांत है यह है खैबर पक्तून प्रांत ठीक है तो यहीं से एंट्री करती है यह जो नदी है आपका सिंदू नदी खैबर पक्तून प्रांत से आएगी उसके बाद यह आपका पंजाब प्रांत और यह आपका सिंद्ध प्रांत से होते हुए यह यहां अरब सागर में क्या हो जाएगा अरब सागर में विलीन हो करूब करेंगे यह हैं यहां पर रटाई चीलाथ है पंजाब परांथ है है ठीक है कि और यहाँ पर पड़ता है। परांथ ए और यहां पर है ह Cor leuke करांची के पास आकर करांची के पासा कर ये अरब सागरों करती है, ये करांची और ये हैटरमाद है, हम एंसन करना चाहता आप शेवर कर सकते हो, इधर जो ये आपका बर्जिस्तान परांथ परता है, ये बर्जिस्तान परांथ है, ठीक है, और ये आपका बर्जिस्तान, यह देखा जाए तो यहां पर जो बर्जिस्तान है यहीं तक है और यह पूरा छेतर पूरा छेतर क्या है यह पूरा छेतर बलुचिस्तान है बलुचिस्तान और बलुचिस्तान सबसे बड़ा प्रांथ है यह पाकिस्तान का सबसे बड़ा प्रांथ है एरी के हिसाब से ठीक है तो यह रही है आपकी पाकिस्तान से समय बाते ठीक है इससे ज्यादे आपको जानकारी के और सकता नहीं है हम बात पर कर रहे हैं केवल सिंदु नितंतर के प ठीक है, बात करते हैं, नेक्स्ट टोपिक की, सिंदु की सहयक नदिया, सिंदु की सहयक नदिया, सहयक नदिया, ठीक है, अब इसे हम दो प्रकार से पढ़ेंगे, एक तो क्या है, जो बाइं और से, बाइं और से, आकर, मिलने वाली, और एक दाइं और से, राइट साइड से, दाइं और से, आकर, मिलने वाली, ठीक है, हमेशा के लिए आपको याद रहेगा, ठीक है, आप इन ट्रिक के मादिम से याद गरेंगे, शोंक में, ठीक है, एक तो क्याद रखेंगे हैं हमारी, शोंक में, ठीक है, शोंक में, शोंक से, दोस्त को गरे लगाया, एक लड़की है, नादान सी, ठीक है, उसने अपना बॉय फ्रेंड बना लिया है, शोंक में, दोस्त को, गरे लगाया, गरे लगाया, ठीक है, गरे, ये गरे, लगाया, और दोस्त का नाम क्या है, कुर्रम, दोस्त को गरे लगाया, कुर्रम को, किसको, कुर्रम को, और कॉमल मन से बोली, और, कॉमल मन से, दोस्त को गले लगाया, और यहीं पर लिखेंगे आप, तो जब गले लगा लिया, तो क्या है, उसको वो कबूल कर चुकी है, गले लगाया, या कबूला, ठीक है, ध्यान रखेंगे, और दोस्त का नम क्या है, कुर्रम, और, कॉमल मन से, किसे, कॉमल मन से, कॉमल मन से, बोली, अभी मैं आपको, सारी नदिया, बड़े अराम से क्लियर कराऊंगा, ठीक है, अब जब दोस्त बन गया है, और, कॉमल मन से, गले भी लगा लिया है, तो क्या होगा, अब फिर दावत होगी, ठीक है, फिर तो क्या होगी, दावत होगी, कब, दावत होग भी सांज को ठीक है तो दाइं और से अपर मिलने वलने दिया कि ट्रिक क्या है वो है यह वाली सांज को ठीक है ठीक है सांज को चीरा जाएगा ठीक है सांज को चीरा जाएगा ठीक है सांज को चीरा जाएगा ठीक है कहां से बीच से बीच से यानि के बीच को क्या बोलते हैं व्यास ठीके इसको क्या बोलते हैं हम पढ़े लिखे हैं ना तो पढ़ा ही लिखाई की बात करेंगे व्यास सीता फल का किसका सीता फल का अरे कोई यहां बकरा थोड़ी बनेगा मुर्का थोड़ी बनेगा क्या सीता फल पेठे को चीर दिये रहाएगा का से बीच से बीच से चीर दिये रहाएगा और बीच क्या होता है बीच तो व्यास होता है आईए सहाय करने दियान बिल्कुल आपको मैं क्लेर करा जिता हूँ इन दो ट्रिक के मात्यम से तो ध्यान रखना क्या कर रही है सोख से गले लगा रही है किसे सोख से देखे ये है आपका क्या ये आपका सिंदु नदी चियमाई उन इंगले से निकली और ये भारत में एंट्री कर रही कहां से पाल्टिक करगल छेतर से और गिलकित छेतर में पहुँची पाकिस्तान और खेबर पक्तुल पुरांत से यह कहां पोच रही है यह आपका पंजाब पुरांत और सिंध पुरांत से होते हैं अरब सागर में क्या कर दिया इसने यह विरीन हो गी है ठीक है और यहां पर जो साहिक न दिया है तो साहिक न दिया है तो पिक चल रहा है साहिक न दियोगा दो प्रकार से हम इसको पड़ रहे हैं एक तो बाई और सी ठीक है कौनसा दाई और सी ये आपका दाया हाथ है तो दाई और सी आकर जो मिलेगी ये आपका हमने आपको ट्रीक बताई यह आपका भई हाथ जो पड़ेगा न यह दाया पड़ेगा यह क्या है यह दाया हाथ है यहाँ पकल लिजे दाया बै की कर लिजे दै दाया और यह क्या है इसको बना लिजे बै कोई दिक्कर नहीं है बाई और से यह कैसे रहेगा हाँ ठीक है ठीक है बिल्कुल ठीक है कोई दिकत नहीं है यह आपको बस यहाँ पर यह दाया किरेंगे बाया करना है और बाया किरेंगे दाया करना है बाकि ट्रिक सेम है देखिए तो हमने बताया सोक्षे ठीक है तो यहां शोक नदी ठीक है यहां पर कोड़ सी नदी आएका मिल पी है शोक नदी ठीक है तो शोक्षे दोस्त को द्रास नदी ठीक है दोस्त को द्रास नदी ठीक है गले लगाया गिलगित न दी कौनसी गिलगित न दी गिलगित गिलगित न दी शोक्षे दोस्त को गले लगाया और ये भारती छेतर खतम ठीक है ये क्या है ये भारती छेतर की शीमा खतम ये था भारती छेतर ये भारत की बाद चल रही थी ये भारत वाला पोर्शन है ठीक है और ये इस तरीके से यह आपर रहेगा ये भारत की बाउंडरी बनाई है हमने अब शोक्षे दोस्त को गले गले लगाया और दोस्त का नाम क्या है कुर्रम क्या है ये आपका कुर्रम कौन सा दोस्त है कुर्रम ये कुर्रम नदी अब जब गले लगा लेता क्या है कबूल लिया वह इसने तो क्या कर लिया कबूल लिया काबूल नदी कॉमल मन से बोली ठीक है तो गॉमल नदी ये कॉमल मन है क्या की जिए हम यूज करेंगे ग्या ठीक है गॉमल नदी गोमल नदी ठीक है और बोली बोली से बोलन नदी क्या है बोलन नदी तो ये रही आपकी दाइं ओर से ये रही आपका दाइं ओर से आकर मिलने वाल नदिया आप इसको mention कर ले जिए बाकी हम बात करेंगे आपकी बाई ओर से ये दाया हाथ पड़ रहा है इधर से कुमू करके खड़े हैं आप तो दाई ओर से आकर मिलने वाली नदिया अब बात करते हैं बाई ओर से आकर मिलने वाली नदिया ठीक है तो ये रही आपकी उपर दाई ओर ये दाई ओर की नदिया ठीक है सहायक न दिया सहायक अब बात करेंगे बाई और की ठीक है तो बाई और से आप देखे अब क्या होगी भै जब सब क्या है मिलन हो गया है तो अब दावत का जुगाड हो गया अब क्या साधी विवा के बात करेंगे अपना दावत चलेगी तो दावत कैसे चलेगी दावत चलेगी सांज को ठीक है और सांज से से बना सिंदु नदी ये पहले ही नदी क्या है शिंदु नदी क्या है शिंदु इसे अलग कलर से ले लो शिंदु नदी शिंदु नदी ठीक है सांज को जै तो सांज यह आई जेलम नदी यहाँ पर जेलम क्या है जेलम नदी सांज को चीरा जाएगा चै चीरा तो चिनाब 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 नदी ठीक है और रैसे यह आपका यह आएगी चीरा रावी नदी ठीक है रावी नदी यह रावी नदी आई और उसके पुष्षत क्या है यह आपका रावी के पुष्षत ही आई आपकी रावी तो सांज को चीरा रहेगा क्या व्यास से बीच से चीर दिया रहेगा क्या व्यास यनिके व्यास नदी और किसको सीता फल को किसको सीता फल को यनिके सतलज सतलज नदी तो यह रहा आपका हमेशा के लिए तयार कौनसा सहयक नदिया ठीक है सिंदु नदी तंत्र की नदिया कभी भी आप से सिंदु नदी तंत्र की नदियों को पूछेगा या साहिक नदियों को पूछेगा तो ध्यान रखना क्या होगा शोक से दोस्त को गले लगाया दोस्त का नाम था कुर्रम ठीक है? कुर्रम कुर्रम और यहनी कि गले लगा ले तो क्या कर लिया कबूल लिया क्या कर लिया कबूल लिया कॉमल मन से बोली मुझे कबूल है ठीक है जब कबूल हो गया है तो क्या होगी दावत होगी शाम को ठीक है तो दावत को होगी सांज को से से शिंधु न दी ठीक है जे और जे से जेलम न दी और दावत किस की होगी सीता फल काटा जाएगा कोई मुर्गा बक्रा बरना नहीं है तो सांज को दावत होगी से तो सिंदू न दी जै छेलम न दी चीरा जाएगा चिनाब न दी रावी न दी और कहां से बीच से व्यास से है न सीता फल को सदलाने दी हो गया साहिक नहीं दीका टोपिक हमेशा के लिए क्या फिनिस ठीक है अब बात करेंगे लाश्ट टोपिक की जिसमें से एक्जाम में बहुत मातरा में पूछा जाता है और बच्चे हमेशा कन्फूज रहते हैं आज मैं से क्या लिए क्लियर कर दूँगा बात है लाश्ट टोपिक की सिंदू जल समझोता क्या है सिंदू जल समझोता छींदू समझोता ठीक है तो इसकी से मैं बत करते हैं आईए तो δेखे यहाँ पर यह क्या है ये पाकिस्तान है ये क्या है पाकिस्तान है और यहां पर ये क्या है ये हिंदुस्तान है ये हमारा भारत मेरा भारत महान ठीक है ये हमारा भारत है ये भारत है अब यहां पर भारत में ये है कौन पंडिक जी कौन है पंडिक जी टोपी वारे ठीक है कौन पंडित जी पंडित नहरू ठीक है ये पीटी नहरू जी है और ये कौन है ये क्या है ये आयूब खान सर है कौन है आयूब खान ये कौन है आयूब खान है ये हैं अयुग खान बात करेंगे दोनों मिलकर क्या सिंधू के पानी के जिसे में इसके बटवारे के जिसे में और जो चीफ गेस्ट बनेंगे ठीक है वो कौन बनेंगे ये बनेगा बीचम मत्यस्ट करने वाला वर्ल बैंक क्या है ये आपका वर्ल बैंक वर्ल बैंक ठीक है ये कौन करेगा मत्यस्टा करेगा ठीक है मत्यस्टा करेगा तो क्या कह रहे हैं ये ये कह रहे हैं कि जो नदिया है ना ये सिंधू नदीक तंतर की मुख्य नदिया जो है ये एक नमबर दो नमबर और तीन नमबर ठीक है ये अब ये चार नमबर पांच नमबर और छे नमबर ठीक है ये नदियों को क्या है इन नदियों में पानी जो मुखे रुप से बहरा है सिंदू ने इतन अंतर में इन नदियों में बहरा है बाकि ये सब नदियों क्या है छोट छोटी नदियों है तो इन तीन नदिय का 80% पानी कोन ले लेगा ये भारत ले लेगा ठीक है ये आप एक काम करो यहां से इस बात को काटकर यहां रख दो यह क्या है हमने बनाया था ये 80% कोन ले लेगा ये पाकिस्तान ले लेगा और यहां पर 80% कोन ले लेगा ये भारत ले लेगा तो यहां पर भारत में कितना ब और इधर की नदियों का 20% पाने को ले लेगा ये ले लेगा आपका पाकिस्तान तो यही है सिंधू जल समझवता ठीक है और यह जो कंडिस्न मनी थी यह 1960 मनी थी अब आप इसको लिखना चाहो तो लिख लो लिखने के आदा आप खुद भी डाला करो सिंधू जल समझवता ठीक है 1960 में कैसे लिखेंगे 1960 में 1960 में पाकिस्तान के पीम आयुग खान यह पीम की थी यहां के विदेश मंत्री थी ठीक है पाकिस्तान के विदेश मंत्री आयुग खान और भारत के पृधान मंत्री भारत के पृधान मंत्री कौन पंडित नहरूब ने World Bank की मध्यस्ता से सिंदू में उपर की 3 नदियों का पानी 80% पाकिस्तान यूज करेगा और 20% भारत जबकि नीची की 3 नदियों का 80% पानी 80% भारत को और 20% पाकिस्तान को दिये जएगा ठीक है यही समझोता सिंदूर समझोते के नाम से जाना जाता है ठीक है यह बाते लिख लिए आप तो आज का लेक्षी नहीं पर समझ करते हैं वाकि कल संडे है तो अच्छी तरीके साफ रिविजन कर लीजिए कोई दिक्कत हो तो आप कोल कर लेना धन्यवाद